नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान में आने वाली patwari bharti 2019 को लेकर एक अच्छी न्यूज़ आप सभी के लिए। आप सभी को काफ़ी समय से इंतज़ार था और आज भी इंतज़ार है कि पटवारी भर्ती कब आने वाली है। पूरी जानकारी प्रूफ के साथ आपको दी जाएगी और आप सभी विद्यार्थियों के लिए जो भी पटवारी भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा अपडेट है। तो मैं आपको कुछ बातें बताने वाला हूँ। आप सभी को पता है कि भर्ती तीन हज़ार लगभग 3835 पदों पर ये इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होगा। गहलोत साहब ने भी इस भर्ती को अनुमति प्रदान कर दी गई थी और ये आज का अपडेट आप देख सकते हैं। इसमें पहली बात क्या बताई गई है देखिए, राजस्व व वित्त विभाग से मंजूरी के बाद, यानी कि रेवेन्यू बोर्ड और जो हमारा वित्त विभाग है वहाँ से इस भर्ती को अनुमति मिल चुकी है। अब इसका विज्ञापन कभी भी जारी हो सकता है, सबसे पहली बात, क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, विभाग से जल्द जारी होगी यदि सूचना। अब नोटिफिकेशन में अब ज़्यादा समय नहीं लगेगा, जो भी सरकारी कार्रवाई है वो पूरी हो चुकी है, तो जुट जाइए, लग जाइए अपनी तैयारी में। अब देखिए आगे न्यूज़ में क्या जानकारी दी गई है। पटवारी के 3835 पदों पर भर्ती प्रक्रिया की तैयारी पूरी। अब केवल नोटिफिकेशन जारी करना है और वो भी अब कभी भी जारी हो सकता है। जिस तरह से हमारे राजस्थान में अब भर्तियों का जो काम चल रहा है उसमें काफ़ी तेज़ी आई है, आप सभी को पता है। कोऑपरेटिव बैंक भर्ती का भी नोटिफिकेशन अभी जारी हुआ था, आप सभी को पता है, सहकारी बैंकों में जो भर्ती निकली थी। अब पटवारी का नोटिफिकेशन भी जल्द ही जारी होगा, अब आपको ज़्यादा इंतज़ार अब नहीं करना होगा। अब देखिए इसमें क्या जानकारी ली गई है। देखिए सबसे पहले पदों के बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा, और भी कई बातें हैं उन पर भी हम वीडियो में आगे बात करने वाले हैं। तो देखिए प्रदेश में पटवारी के कुल स्वीकृत जो पद हैं वो हैं बारह हज़ार दो सौ बावन पद हैं। अभी वर्तमान में कार्यरत कितने हैं, आठ हज़ार सात सौ अठारह, और रिक्त पदों की संख्या कितनी है, तीन हज़ार आठ सौ पैंतीस पद रिक्त हैं। और 2015 में इससे पहले पटवारी भर्ती हुई थी, उसके बाद पटवारी भर्ती नहीं हुई है हमारे राजस्थान में। अब जल्द ही इसका विज्ञापन जारी होने वाला है। अब देखिए मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इतना समय क्यों लगा पटवारी वैकेंसी में, क्योंकि एक बात ये आती है कि कंप्यूटर संबंधी योग्यता में परिवर्तन किया जा रहा है। क्योंकि 2015 वाली जो वैकेंसी थी उसमें हुआ क्या था कि कई ऐसे विद्यार्थी थे जिनके पास मतलब कंप्यूटर से जुड़ा हुआ मतलब हायर एजुकेशन उनके पास थी और लेकिन उनके पास R S C I T का कोर्स नहीं था, इस वजह से उनको भर्ती से बाहर किया जा रहा था। और फिर इसको लेकर हाई कोर्ट में कई याचिकाएं लगी, तो उसी को देखते हुए इस बार उन्हें भी इसमें शामिल किया जाएगा। मतलब उनके पास R, R S C I T का नहीं होगा तो भी वो वैलिड रहेगा। इसमें यही जानकारी दी गई है। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, कंप्यूटर संबंधी शैक्षणिक योग्यता में परिवर्तन किया जा रहा है। अब देखिए, इसमें पूरी जानकारी मैं आपको बताना चाहूँगा। यहाँ देखिए, इस पर बात करने से पहले यहाँ देखिए थोड़ा सा न्यूज़ पर चलते हैं ताकि जो आपके बाकी के सवाल हैं वो भी क्लियर हो। पटवारी के 3835 पदों पर भर्ती के लिए राजस्व मंडल ने सभी जिलों से आरक्षण अनुसार पदों की संख्या का आंकड़ा जुटा लिया है, जुटा लिया गया है। अभी प्रोसेस पूरा हो चुका है। पटवारी भर्ती के लिए कंप्यूटर संबंधी दक्षता के लिए भू राजस्व नियमों में संशोधन की प्रक्रिया भी अंतिम चरण में है। ठीक है, यह पूरी होने के साथ ही राजस्व मंडल की ओर से राजस्थान अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के जरिए भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। पटवारी भर्ती के लिए कंप्यूटर संबंधी शैक्षिक योग्यता में परिवर्तन किया जा रहा है। इसके लिए भू राजस्व नियमों में संशोधन की अधिसूचना विधि विभाग द्वारा जारी की जाएगी। केवल ये काम बाकी है, इसके बाद पटवारी भर्ती का नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन आप मान के चलिए अक्टूबर के प्रथम सप्ताह तक पटवारी भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, जल्द ही अब इस पे काम होगा और आप अपनी तैयारी में जुट जाइए, क्योंकि अच्छी वैकेंसी, अच्छा मौका है आपके पास। 3835 पद। और इस समय देखिए वैकेंसीज और भी हैं, जैसे फर्स्ट ग्रेड की वैकेंसी चल रही है तो स्टूडेंट डिवाइड हो रहे हैं, तो यहाँ पर क्या है, कंपटीशन कम रहेगा। फर्स्ट ग्रेड वाला पटवारी की तैयारी नहीं करेगा और पटवारी वाला फर्स्ट ग्रेड की तैयारी नहीं करेगा, क्योंकि भर्तियाँ और भी है, जैसे कोऑपरेटिव बैंक की वैकेंसी भी आ चुकी है, आवेदन चालू हैं उसके, ठीक है ना। अब देखिए इसमें देखिए आगे बात करते हैं। राजस्व मंडल ने एक महीने पहले संशोधन संबंधी प्रस्ताव बनाकर सरकार को भेजा था, जो राजस्व और वित्त विभाग से मंजूर हो चुका है। अब भू राजस्व नियमों में संशोधन विधि विभाग को करना है, जो इस सप्ताह हो सकता है, इस सप्ताह में काम हो जाएगा, आप मान के चलिए, क्योंकि गहलोत जी ने खुद इस भर्ती की घोषणा की थी। इसके साथ ही अति पिछड़ा वर्ग ईडब्ल्यूएस यानी आर्थिक कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण संबंधी प्रावधानों के अनुसार रिक्तियों का वर्गीकरण मंडल के स्तर पर किया जा चुका है। नियम संबंधी अधिसूचना जारी होते ही अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के जरिए भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने हाल ही में पटवारी के 3835 पदों पर भर्ती की घोषणा की थी, ठीक है ना। पटवारी पद पर आखिरी भर्ती 2015 में हुई थी। और ये कंप्यूटर वही वाली बात है, मैंने आपको बताया था ना कि अधिक संख्या में लोग हाई कोर्ट की शरण में गए थे, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी कंप्यूटर में उच्च योग्यता है, तो उन्हें भी वैलिड किया जाना चाहिए। तो ये आज का बहुत बड़ा अपडेट था आप सभी के लिए। उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, ताकि हमारे राजस्थान के सभी युवाओं तक मेरा ये मैसेज पहुंच सके और इसमें आप सभी की हेल्प की मुझे आवश्यकता है। तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हमारे राजस्थान में कई ऐसे फर्जी चैनल बन चुके हैं जो लोगों को भ्रमित करते हैं। अगर आप सही सटीक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन भी दबा लें। मिलते हैं एक नए अपडेट नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।